स्माइल हन्या की मौत की गुत्थी सुलजने का नाम ही ने ले रही आखे स्माइल हन्या मारा कैसे गया सवाल सभी तरफ यही है एरान इस पर चुपे साधे हुआ है जांच की बात कह रहा है इसराइल जो है वो किसी तरह से कुछ कहने को तयार नहीं है उसने अभी तक इस हात् आद को स्विकार नहीं किया गया कि किसी तरह का हमला उनकी तरफ से किया गया या उनका इसमें हाथ है वो भी चुपी साधे हुआ है किस तरह से आगे बढ़ेगा बाच्चित करने के लिए मेरे साथ मेरे सयोगी मयंक जुडगाए है मयंक जिस तरह से हनिया की मौत हुई आब तक वो कुथी सुलजी नहीं है इरान इस पर कुछ नहीं कह रहा है वो चुपी साधे हुआ कह रहा है जाच होगी मिसाल की जहां तक बात आ रही है कहा यह जा रहा है कि जिस इलाके में हनिया था वहाँ पर इरान के बड़े डिफेंस के जो रिटार्ड ऑफिसर्स थे उनके उलजी होई है जिसमें मैं आपको लेटेस्ट बताना चाहूँगा नियॉयॉक टाइम्स ने खबर चापी है इस खबर के मुताबिक इसमाइल हनिया जिस गेस्ट हाउस में रुके हुए थे तेहरान में उसके अंदर दो मैने पहले से एक्स्प्लोजिव प्लांट कर दिया नियॉक टाइम्स की तरफ से किया गया है कि कुछ सोर्सेस से कि जिस गेस्ट हाउस में इसमाइल हनिया रुके हुए थे वहां पहले से ही मुसाद के एजेंस ने एक्स्प्लोजिव पहले से अंदर पहुचा दिया था उन्हें पता था कि अगर राश्पती एरान के सारी जो कहते है ना कि अप गुपचुप तरीके से रह रह रहता है यानि कही ना कहीं मुसाद को पता था कि सब कुछ बिल्कुल ठीक आप कह रहे हो असल में है यह जो इसमाइल हनिया थे यह इसके पहले भी दो तीन बार तेरान जा चुके है और वह जब भी रुके तो वह सब की हिसरे टजा दो कि मूसाद के दुखष को मुसाद को फारी से यह जान रहा हुआ हो कि अगर भी राश्पति के शप्त घ्रए दो को उन्हाँ पामिल नहीं है कि आप कि यह जो जो थो इसको कि आप।के थे पहले से करीब बानिंग शुरू हो गई भीया थे लिड़स कि इसमें लिए हम ně ense doll diapers के हमास के भीतर अगारी है ? अगय है प्लान के हमास के वफ इन में इसे खोड़ाएं के माठ अपने हमास कोई प्लान करता हि तेहरान के हमास के म।ख तरही Nacht कि हमास के मौत के पीछए है क्योंकि ऐसी कई सारी चीजे हैं जो बहुत रहसे हैं आप देखिए कि जिस तरह से गेस्ट हाउस पे हमला हुआ वहां पे रडार्स लगे हुए हैं वहां पे एंटी मिजाईल सिस्टम्स लगे हुए हैं यानि कि अगर यह बहुती सेफ जोन था जहां पे इसमायल हनिया रुक कि किसी तरह के कोई गाइडेड मिसाईल जो वहां पर जाके गरी है मतलब आप समझेए कि इतनी बड़ी हत्या हो गई है चारो तरफ हाकार मचा हुआ है युद जिस सिती बन गई है लेकिन एरान फिर भी चुप है बिलकुल बिलकुल और सिस्फ एरान ही नहीं अब तो हमास कि इतनी बात का कि इरान की तरफ से इस पूरे मामले की जाह चोड़ी है और क्या रिपोर्ट सामने आती है अब इसमें जहां तक हमले की बात है तो इसमें दो तीन थेओरी है कि पहले हमने चर्चा की ती कि आरा है कि वह इने F-35 जो फाइटर प्लेन है अमेरिका का उसकी कि मारा गया या फिर कोई ड्रोन से गाइडेड मिजायल थी उससे हमला किया गया लेकिन इसकी संभावना है बहुत कम है नीलू क्योंकि यह जिस एरिया में हमला हुआ है वहां पर यह दोनों चीज थोड़ी से मुश्किल है कि एरान की तराजधानी तेरान में कोई मिजायल अ करें एंटी मिजायल सिस्टम काम ना करें यह तो रसम है बिल्कुल देखे सबसे बड़ा सवाल अभी यही बना हुआ है कि ऐसे सिक्योरिटी जोन में और खास तोर पर हनिया जस तरह से अपने आस पास पूरी सिक्योरिटी लेकर चलता था वो इरान का गैस था इतनी बड़ चू कैसे हो गई लेकिन सबसे बड़ा सवाल मयंक यही है कि चुकि अब यह मौत की गुथी है इसको सुलजाने की पूरी तरह से कोशिश की जा रही है सभी देश अभी अपने आपको बिल्कुल थामे हुए चल रहे है कि जाच की बात आ जाएगी क्योंकि अभी खमैनी को मैंने देखा उन्होंने का कि खून का बदला खून से लिया जाएगा मस्जिद के उपर लाल कलर का जंडा भी लगा दिया गया है यानि कहीं न कहीं इरान की तरह से संदेश दे दिया गया है कि इसको आप हलके में नहीं ले इरान पूरी तरह से हमास के साथ है देखे आप पिछले तीन दिनों में तीन बड़े दुश्मनों को इसराइल ने खतम कर दिया है इसमाइल हनिया के पर अटैक हुआ उनकी मौत हो गई उसके बाद मुहम्मद दाइफ जो की हमास के मिलिटरी चीफ थे कहा गया कि कल उनकी हत्या की गई है उनके उपर अटैक हुआ उनकी मौत हो गई है अब एक याया सिन्वर एक तीसरे नेता है हमास के जो पिछले साल जब अक्टूबर में इसराइल पे हमला हुआ उसमें जो तीन बड़े लोग शामिल थे उसमें जो तीसरे नेता एक बचे हुए है उनका नाम है याया सिन्वर अब है बनका इसराइल बमे अको गो हमास जो ओगा जो जारता है कि हुए हमास कोन होगा यह शामी चिफ कि जो लुआ एक नाम की जो थाह रहा है ओजने शामी हमास के बड़े नता है और इनका इनका पॉपुलर तब हुए थे जब उनिस संत्यानबे में एक बार मुसाद की तरफ से जौर्डन पे थे इन पे हमला किया था और इनके जहरीला इंजेक्शन लगा कर मारने की कोशिश की गए थी उस समय हा लेकिन वो बच गए थे इस हमले में उसके बाद से पूरान, एरान, हमास और हिजबुल्ला यह सब मिलके हो सकता है कि अगाने जिस तरह से खबर भी आई है कि जो हिजबुल्ला है उसने काफी जादा रॉकेट दागे है शायद इसराइल पर कहा है बहुत जादा नुक्सान नहीं हुआ लेकिन पूरी तरह से अटागिंग मू किसी जंग की तरफ जाता है या इसका कोई और सॉलुशन निकल के आता है तो अभी मामला जो है मिडल इस्ट में और काफी जादा टेंस्ट हो गया है और चुकि अमेरिका का रुख भी स्पेस पर्ष्ट कर लेना चाहेंगे क्योंकि देखिए वहां पर राश्पती कि सब कुछ शांत रहे किसी तरह से हमास और बाचित हो इस्रेयल से लेकिन अब वैसा कुछ लग नहीं रहा है तो आप अमेरिका की पॉलिटिक्स पर भी इसका कितना असर और अमेरिका पर भी कितना दबाव आप देखते हैं इस इंसिडेंट के हलिया के मौत के बार कि हम ट्रम्प और जो बाइडान या ट्रम्प और कमला हैरिस के अपस में तुलना करें तो इसमें ट्रम्प जो है वो जादा एग्रेसिव रहे हैं हमेशा फिलिस्तीन के खिलाफ हमास के खिलाफ इसबुला के खिलाफ तो अब ये बड़ा देखने की बात है कि अमेरिका की का क्या नतीजा सामने आता है उससे बहुत कुछ इस पूरे मिडलिस्ट का जो फेट है वो उसका मविश्च जो है वो दिसाइड होने जा रहा है चलिए तो हानिया की मौत की गुत्थी जो है अभी सुलजना बाकी है और इस गुत्थी पर हमारी भी नजर रहेगी और मध्य पूर्व में जिस तरह के हालाद बन रहे हैं उस पर भी लगातार हम नजर बनाए हुआ हैं हमारे साथ लगातार आख चुड़े रहे हैं